Hello and Welcome, My Dears Two Hints. I am Prakriti Kapoor and I welcome you on this channel. We assist you Kapoor. आज हम Class 8, New Learning to Communicate के चाप्टर 9 के बार में बात करेंगे. जिसका नाम है Green Parish in a Cage. यह जो particular chapter है, इसे गोपी, गोवा ने लिखा था और यह बहुत ही प्यारा chapter है. इसको explain करने का मेरा तरीका ऐसा ही होगा कि हम इसे हिंदी में explain कर रहे होंगे और difficult words को cover कर रहे होंगे. आपको बहुत मज़ा आने वाला है, तो चलिए बिना देरी किये हुए शुरू करते हैं ऐसे. Green Parrot in a Cage. अब आपको ये बात तो पता ही है कि Green Parrot ना Cage का क्या मतलब है? Cage मतलब होता है एक तरीके का पिंजरा और पिंजरी में हैं Green Parrots. तो ये कहानी कैसी है, क्या है? चलिए इसको start करते हैं. तो ये जो स्टोरी है, ये capture करती है, यानि कि बेसिकली इसके विदिन ये hold करती है. Anguish का मतलब pain, pain यानि कि sufferings. तो ये क्या करती है? ये pain और sufferings को hold करती है, यानि इसमें pain और sufferings बताई गई हैं किसकी? Of a family living in Synth. एक ऐसे परिवार के जो Synth में रहता है. अब ये लोग क्यों pain में हैं, क्यों दुख में हैं, तो reason उसका ये है, कि इस परिवार को, ये सिंद में रहता था, लेकिन इस परिवार को finally partition के time पर, जो partition हो रहा है, इंडिया का partition, इंडिया-Pakistan का partition हो रहा था, उस समय इन्हें अपनी जो ancestral का मतलब होता है, parental, है ना, अपने parental जो जमीन है, उसे छोड़के जाना पड़ रहा है, parental home को छोड़के जाना पड़ रहा है, parental home को, parental, जमीन को, घर को, छोड़के इनको finally जाना एक unknown land में, एक अजीब से unknown जगह पर. There is a parallel story of a parrot in a cage, who long for freedom, but when the door of their cage is open, what do they do? तो यहाँ पर साथ इसाथ एक परिवार, और उसी के साथ एक parrot की story है, कि जिस तरह से परिवार को भी आजादी चाहिए थी, मतलब भारत के लोगों को भी आजादी चाहिए थी, उसी तरीके से parrots, जो की पिंजडे में है, उनको भी आजादी चाहिए, लेकिन जब आजादी मिली, तो सबको दुख जादा हुआ, खुशी कम हुई और दुख जादा हुआ, कि जब इमें आजादी मिली, तो partition हुआ, कई लोगों की घर तूट गए, अपने घर छोड़ने पड़े, कुछ पाकिस्तान रह गए, कुछ इहां रह गए, परिवार अलग हो गए, कितने सारे, इसके कारण में यहां पर यह समझ में आया, कि एक्च्छल में आजादी, freedom को हम long तो करते हैं, लेकिन जब वो मिलती है, तो म किस तरीके से, उसके प्रदी behave करते हैं, यह हमें story के विदिन बताया जा रहा है, तो चलिए इसको पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, a man wearing a large turban stood at the gate, he had two parrots for sale, तो एक आत्मी, तर्बन का मतलब क्या होता है, तर्बन का मतलब होता है, पगड़ी, एक आत्मी जिसने लाज तर्बन, बहुत बड़ी सी पगड़ी पहनी है, red color की, वो दर्वाजे पे, gate पे खड़ा है, देखो, पोटर में दिख भी रहा हैं हैं आपे, वो gate पे खड़ा है, he had two parrots for sale, उसके पास बेचने के लिए दो parrots हैं, वो बेचने आया है, right? Man wearing last urban should, sorry, no thank you, I said, feeling sorry for the birds, it was a beautiful day, and the cage was too small for them. तो यह जो लेडी है, जो सामने खड़ी हुई है, इनको बहुत बुरा लगता है, कि भाई, ठीक है, आप parrots बेचने आये हो, वो ठीक है, लेकिन parrots को cage में रखना, क्या यह कोई अच्छी बात है? नहीं, यह बुरी बात है, तो वो क्या कहती है, no thank you, कोई बात नहीं, मुझे नहीं चाहिए, और उनको बुरा भी लग रहा है, she was feeling sorry, उन्हें बुरा लग रहा है, कि इतने सुन्दर दिन में, इन parrots को तो आजाद उड़ना चाहिए था, लेकिन यह जो cage है, यह इनके लिए बहुत छोटा है, और यह अपने cage में बिचारे बंद है, ठीक है, तो उनको बुरा फील हो रहा है, तो देखो, यही है, red turban वाला आदमी, जोको उसके हाथ में cage है, और यहाँ पर यह lady है, जैसे बुरा फील हो रहा है, और यहाँ पर यह बच्चा है, जो कही ना कहीं चाहता है, कि cage उसको मिल जाए, राइट, चलिए, तो यह जो writer है, narrator है, वो बताती है, कि इनका जो एक बेटा है, उसके चुटे-उटे हाथ, tiny hands हैं उनके बेटे के, और उसने अपनी मम्मी का हाथ पकड़ा हुआ था, और बहुत lightly पकड़ा हो था, वो जोर से नहीं पकड़ा था, वो जोर से नहीं पकड़ा था, पर वो ही हाथ, जबी तक अपनी मा का हाथ, बहुत हलके हाथों से पकड़ा हुआ था, उसी बच्चे ने अब अपनी मा का हाथ, clenched कर दिया है, यानि बहुत जोर से squeeze करके, बहुत tight पकड़ लिया है, अब यहाँ पर जो lady है, वो जो है, नीचे देखती है अपने बच्चे की तरफ, और इसके बच्चे के curly hairs हैं, curly आनि के तोड़े से घूमे-घूमे, curly hairs हैं, तो वो अपने बच्चे को देखती है, और उसका सर देखती है, जो की sturdy है, sturdy का मतलब strong and muscular, या मतलब कह सकते हैं, जिसकी body बहुत अच्छी है, जो healthy है, मोटा का तगड़ा है, ठीक है, तो sturdy का मतलब होता है, strong muscular physique, ठीक है, आप उसको लिख लिएते, जो भी चीज़ें हैं, आप उसे लिखते जाये करिए साथ में, strong, या फिर आप सिफ strong भी लिख सकते हैं, या फिर muscular physique, the stronger muscular जो बच्चे का सर है, उसकी माँ देखती है, उसके बेटे की ऐच तीन साल की है, he stood beside me, seriously watching the antiques of the green parrots, as they jumped from purge to the floor of the cage, तो lady बताती है, कि उपने बच्चे को देखती है, जिसकी उमर अभी तीन साल है, वो अपनी मा के बगल में खड़ा हुआ है, यानि narrator के बगल में खड़ा हुआ है, seriously watching the antiques, और बहुत seriously, वो antiques का मतलब है, silly and funny behavior, जो भी behavior वो parrots कर रहे हैं, उसे बहुत seriously देख रहा है, of the green parrots, as they jump from purge to the floor, और क्या देख रहे हैं, कि parrots jump कर रहे हैं, कूद रहे हैं, कहां से, perch से floor पे, अब perch क्या होता है, तो perch एक ऐसी जगा होती है, जहांपर parrots rest करते हैं, जैसे पिंजड़े के अंदर आपने देखा होगा, अगर ये पिंजड़ा है, मालो, इस तरीके का है, ठीक है, तो पिंजड़े के अंदर इस तरीके का जहूला टाप का बना होता है, इसके उपर parrots बैठे रहते हैं, तो ये जो जहूला है, इसी को perch कहा जा रहा है आपर, वहीं पर वो rest करते हैं, ठीक है, तो क्या देख रहा था वो बच्चा, कि जो parrots हैं, और उसके बाद वो ये भी देख रहा है, कि क्वेरेट्स क्या कर रहे हैं, रूफ की तरह उपर चर जा रहे हैं, और अपनी जो लाल-लल कलर की चोच है, रेट कलर की जो उनकी बीक है, और नॉबली क्लाउस मतलब है, उनके अजीब से घूमें, फिरें, उनके जो हाथ होते हैं, उन हाथों और चोच की मदद से, वो किस तरीके से रूफ पे चड़ रहा है, ये सारी चीज़ें, वो बच्चा जो बहुत ध्यान से देख रहा है, तो पेरेट्स जो हैं, जो पेज के अंदर हैं, उनके जो हैं, उनके जो आखें हैं, वो विकेट हैं, तोड़ी शेतानी भरी आखें हैं, बदमाश आखें हैं, और उनके चोड़ी बदमाश सी टंग है, जीव है, और ये सब जो हैं, हम लोगों को fascinate करती हैं, यानि कि अपनी तरह अट्राफ करती हैं, और इसलिए उस बच्चे को भी सारी चीज़े अट्रैक्ट कर रही है और वो बहुत ध्यान से इन चीज़ों को देख रहा है तो man जो था जो birds को बेचने आया था वो यह बात समझ गया था कि इस बच्चे को यह birds पसंद आ गई है और यह birds को खरीदने की जित करेगा इसलिए यह man क्या करता है उस बच्चे की तरफ उस केज को स्पन करता है स्पन का मतलब क्या होता है कि जब अपसे से घुमाते हो कोई चीज गोल गोल गुमाते हो तो वो पूरे cage को गोल-गोल बच्चे के आगे खुमाता है जिसे कि वो बच्चा जो है उसको देखे और और fascinate हो और जित करे अपनी मा से और दिखाता है कि देखो यह birds कितने सुन्दर है beauty of the young birds he raised his eyes to look at me appealingly अब बच्चा इतना ज्यादा fascinate हो जाता है उन birds को लेने के लिए वो चाता है कि किसी तर से मुझे birds मिल जाए तो वो क्या करता है अपनी मा की तरफ देखता है appealingly मतलब appeal करते हुए appeal का मतलब बता है कि request कि अरे मुझे दिला दो ठीक है इस तरीकी की नजरों से निमा की तरफ देखता है ठीक है I need the money he said for the ticket home he said for a ticket home तो वो आदमी जो है जिस वेक्ति के हम लोग बात कर रहे हैं जो cages और birds लेके आया था वो उस औरत को बताता है कि मुझे पैसे चाहिए मुझे घर जाने के लिए पैसे चाहिए मुझे ticket खरीदने के लिए home की ticket खरीदने के लिए पैसे चाहिए वो बताता है कि मुझे पैसों की जरुत है इसे मैं बर्ट्स को बेचने आया हू that year many people needed money to leave the town for home तो यह जो lady है जिसकी story में हम लोग उसे कर रहे हैं और narrator भी है वो कहती है कि उन दिनों कई लोगों को पैसों की जरुत थी कई लोगों को अपने घर जाने के लिए पैसों की जरुत होती थी wherever the home was जहां भी उनका घर हो उन्हें हो अपने घर जाने के लिए पैसे चाहिए होते थे तो यहां पर वो lady उस आदमी को ध्यान से देखती है कि वो जिस तरीके के कपड़े पहना हुआ है वो home spun cloth है यानि घर में बिने हुए spin घर में बिने हुए वो कपड़े हैं और यह lady guess करती है कि यह आदमी का घर कहां होगा कच में होगा और कच जो है है घरबाद सिंसे जादा दूर नहीं है यानि कि हैदरबाद के पास में ही यह जगे है कच जहां पर इस जगती का घर होगा क्योंकि इसके पहनावे को देखकर यह औरत इस बात का अंदाजा लगा रही है कि यह कच्छ का रहने वाला होगा I gave him the money and wondered if I should take the cage with the two parrots since I too would be leaving town soon तो lady ने क्या किया देखा भई तुम्हें पैसो कि तो थे तुम पैसे ले लो पैसे तो दे दिये लेकिन उसके सोचने लगी कि क्या मैं cage लूँ या फिर cage भी ना लूँ क्या मतलब है cage को खरीदने का क्योंकि इन birds को मैं प्रे पास रखतो लूँगी लेकिन finally कुछ दिनों बात इस lady को भी अपना यह जगा छोड़ कर जाने वाली है ठीक है इस town को छोड़ कर यह lady भी जाने वाली है तो वो क्या करेगी इस cage का तो ना ले गया यह सोचके वो दो मिनट का pause लेती है However, I was afraid the country might be tempted to spend more time to sell the birds all over again लेकिन lady को क्या लगता है इस narrator को क्या लगता है कि अगर मैंने this cage को नहीं लिया तो यह आदमी क्या करेगा लालच में आ जाएगा और इनी birds को फिर बेचेगा और फिर किसी से पैसे ले लेगा इस तरीके से वो एक ही bird को बार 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 सेल कर रहा होगा It was unlikely that he would release them और ऐसा वो कभी नहीं करेगा कि इन birds को आजाद कर दे इन birds को हमेशा पिंजरे में रखेगा और हमेशा ने बेच बेच के पैसे कमाता रहेगा इस चीज का डर narrator को है My son brought the cage in proudly and confidently holding it high and kept it on the marble top table in the veranda अब बच्चे को जो है finally इन्होंने decide कि कि नहीं ने ले लेते हैं cage क्योंकि बेचता रहेगा उसको नहीं तो तो बच्चे ने वो cage ले लिया ठीक है इसके बद क्या होता है वो बहुत proudly और confidently वो बच्चा अंदर आता है cage को लेके उस पिज़े को लेके holding it high और बहुत उचा पकड़ा हुआ है उसको and kept it on a marble top table और लाक के कहां पर रखता है marble topped table पर यानि कि marble लगी हुए एक table पर जो कि वरांदा में ही जो garden में ही वो जगा थी table थी उसके पर रख देता है for a long time he leaned against the table and looked at the parrot love entertaining his heart for them तो बहुत देर तक वो उस पिंज़े के तरफ जुका रहता है उसको देखता रहता है और parrots को देखकर वो खुश होता रहता और आप देखता है कि उसके दिल में उन parrots के लिए बहुत प्यार उमड रहा है कहीं से बहुत खुश है वो बच्चा ठीक है उन parrots को देखकर love swam openly in his large clear eyes he watched me feed the birds with green chillies and ripe guava filled the small bowel with water I barely saved my finger being nipped by the sharp beak and I was blowing on my skin of my knuckles calling the parrots few unpleasing names when my son surprised at my shocked reaction and my language offered him podgy little finger तो होता क्या है कि वो बच्चा है उसे उस parrots से इतना प्यार हो रहा है कि उसकी आखों में वो प्यार जो है साफ नजर आ रहा है बड़ी बड़ी आखे है और उसमें प्यार साफ नजर आ रहा है he watched me feed और वो अपनी मा को देख रहा है कि किस तरह कि उनकी मा उनको green chillies और खटे अमरूत खिला रही है और कैसे उसकी मा पानी भर के एक बाउल में पानी रखके उनके पास रख रही है वो होते है knuckles और वो क्या करता है nipd का मतलब क्या होता है काट लेता है जोर से तो वो क्या करता है काट लेता है उनकी knuckles पे और जैसे वो काटता है तो बहुत देश चोट लगती है narrator का तो वो क्या करती है फूकने लगती रहसे न एक फोगते हैं कि कोई छोट लग जाती है तो वो फूगने लगती है और साथी साथ वो जो पेरट्स हैं उँनको कुछ बुरा भला बोलती है कि या रे यार काट लिया किते बुरे हैं ये पेरट्स कुछ बोल देती है बुरा सा जब वो इस सारी चीज़े देखता है बच्चा छोटा बच्चा इस सारी चीज़े देखता है तो उसे बड़ा जीब सा मैसूस होता है वो अपनी मा को देखता है और उसकी shock reaction को देखता है और उसे language को देखता है तो उसे लगता है कि मेरी मा जोहन parent से प्यार नहीं करती क्योंकि जब वो प्यारेट से प्यार नहीं करती है तो मुझे ही उनसे प्यार करना पड़ेगा तो वो क्या करता है अपनी p strong little finger पॉजी का मतलब होता है, एक अच्छी सी मोटी थी, सुन्दर सी, प्यारी, हेवी इंदम जैसे गद्देदार मोटी फिंगर अपनी पेरिट्स को दे देता है, कि लो तुम मेरी उंगली काट लो, मा की उंगली काट रहे हो तो मा उल्टा सिधा कह रही है, तुम मेरी उंगली क I explained the anger of the little green parents imprisoned inside a small cage इसके बाद अब इसकी मा जो है देखते है कि उंगली काट ली पेरेट्स ने तो इसके ब्लड निकल रहे तो अपने बच्चे का क्या करने लगती है बैंडेज लगाने लगती है, ड्रेसिंग करने लगती है वो करते करते, लेडी बताती है अपने बच्चे को कि ये पेरेट्स इतना गुसा क्यों है देखो कोई भी, किसी को भी अगर आप केज में रखोगे, किसी को भी आप पिंजरे में रख दोगे तो वो गुसा तो हो गई यह बात वो अपने बच्चे को सलजाने की कोशिश करती है My son heard me and understood the meaning of my words but such pleading trembled on the young face that postponed my idea of going up to the terrace to open the cage door It was already late afternoon and there would be cats above the place my mother warned me अब क्या होता है जब उसकी माई सारी बाते बच्चे को बताती है तो वो अब ध्यान से सुनता है इन बातों को और इन बातों की मतलब को भी समझ जाता है मतलब क्या था? मतलब इसका यह था कि आप उसको cage में मत रखो इसे जो है आजात कर दो यानि इन cages को खोल के parrots को उड़ा दो यही केना चाहती थी वो lady है ना? तो बच्चा यह बात समझ गया था लेकिन वो चाहता नहीं था कि वो words को जाने दे तो वो क्या करता है? pleading करने लगता है pleading यानि कि बहुत अधा request trembled मतलब कि बहुत tension में कापने लगता है plead करके कि नहीं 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 प्लीज अभी मत इसको जाने मत दो words को आजाद मत करो क्योंकि मैं अपने पास words को रखना चाहता हूँ बच्चे के ऐसे reactions को देखने के बाद narrator यह decide करती है कि चलो इस idea को postpone कर दिया जाए postpone का मतलब होता है delay कर देना किसी चीज को delay कर देना क्या कहलाता है? postpone तो वो क्या करती है? इस idea को delay कर देती है D-E-L-A-Y लिखी नहीं रहा है पताने क्यों हाँ तो यह क्या करती है? प्रेट मैं आइडिया को delay कर देती है और वो यह भी सूचती है कि दुपहर का time है अगर मैं उपर जाकर cage खोलके इनको उड़ा दूँगी आजाद कर दूँगी तो यह safe भी नहीं होगा क्योंकि cats होती है और cat क्या करेंगी इसको खा लेंगी narrator की मा ने उसको warning की थी कि cats भी हैं आपर तो आजाद करना इस तरीके से ठीक नहीं रहेगा अब यह लेडिस होती है तो इन parrots को कहाँ पर छोड़ा जाए तो इसके दिमाग में आता है कि पास में सिर्फ एक ही पेड़ है जो कि अपने compound mosque कहाने की मस्जद मस्जद के compound में है बहुत नैरो सी lane में वहाँ पर hundreds of pigeons and at least one peacock lived in that tree और उस पेड़ पर बहुत चारे कबूतर रहते हैं और एक peacock भी रहता है फिर वो narrator सोचती है कि जो green parrots है इनको जो एक बड़ा सा garden चाहिए ठीक है फिर वो सोचती है एक orchard के बारे में orchard क्या होता है तरीके से garden होता है तो वो जो garden है वो शहर से थोड़ा बाहर है शहर से बाहर है टाउन के बाहर है वो वहाँ पर बहुत सरे fruit trees है बहुत सरे फलों के पेड़ है एक छोटा सा pond है जहां पे ducks भी रहती है और एक पुराना gardener भी रहता है जिसका नाम है रमाई whose special hobby was to look after the birds and frightened away the marooning crows and kites जिसका जो hobby है रमाई को hobby क्या है कि उसकी hobby है कि जो birds है उनका देखबाल करना जो garden जित्ती भी birds रहती है उनका देखबाल करना और जो marooning crows है marooning crows क्या होता है मतलब कि ऐसे crows जो खाना ढूणने के लिए marooning the crows that come for searching the food तो इस खाना ढूणने के लिए जो crows आते हैं उनको डरा डरा के भगाता है यह रमाई it was a month before I could go to the orchard the situation outside was still somewhat tense they told me तो एक महिने पहले की बात है कि lady उस orchard में गई थी यानि उस orchard में वो एक महिने पहले गई थी the situation outside was still somewhat tense और बाहर जो situation है अभी भी tense है यानि partition होने वाला है तो बाहर की situation अभी tense है तो वो इसलिए वाँ पर नहीं जाती थी I was confident thought that our horse carriage was well known in the city लेकिन अभी उन parents को छोड़ने के लिए उन्हें बाहर जाना पड़ेगा और यहाँ पर यह जो lady है इस बात को लेकर बहुत confidence उनके अंदर है बहुत confirm है कि यह जो इनका घोड़ा गाड़ी है जिससे यह travel करती है इस घोड़े गाड़ी को हर कोई जानता है मतलब लोग इनको पहचानते हैं कि यह किसकी घोड़ा घोड़ा गाड़ी है I must have driven over that a bit of roots innumerable times तो author कहती है narrator कहती है कि वो innumerable times जनी बहुत ही बार वो इस घोड़ा गाड़ी को चला कर बहर निकली है इसलिए हर कोई उनको जानता है and new every house and shopkeeper on the way वो हर घर को और हर दुकान वाले को रास्ते में अच्छे से पहचानती है और उनको भी हर कोई पहचानता है I was sure no one could possibly want to hurt a young visibly pregnant woman traveling with a small son and two parents in a cage तो lady कहती है कि मुझे भरोसा है कि कोई भी हमें नुकसान नहीं पहुचाएगा हाला कि situation बाहर बहुत tensed है लेकिन कोई भी इंसान एक pregnant woman को ये lady pregnant है इनको baby होने वाला है एक pregnant woman को जिसके ताथ एक चोटा सा बच्चा हो और two parents हो इसको कोई नुकसान नहीं पहुचाएगा तो ये बाहर जा सकती है ये सोच रही है ये ठीक है तो यहाँ पर क्या होता है ये दीन मुहमद एक व्यक्ती है उससे कहती है कि चलो तुम ही हमें ले चलो वहाँ पर तो वो मना कर देता है वो कहता है ये बहुत risky होगा वहाँ जाना और मैं वहाँ नहीं जाना चाहिए वो जो garden है वो बहुत दूर है और ये river के दूसरे side पर located है Release the parrot here दीनो advised दीने मुहमद कहता है कि आप पने parrots को यहीं release कर दो ना यहीं पर जाने तो उनको और give them to the maulana और अगर आप नहीं यह काम करना चाहते तो यह parrots maulana को दे दो He went to the mosque and brought the maulana to the gate even before I could agree or say anything about that required fruit trees तो उन्होंने गहा उस दीने मुहमद ने गहा कि ऐसा करो आप यह parrots किसको दे दो maulana को दे दो इससे पहले कि यह lady कुछ गह पाती कुछ हामी भर पाती वो तुरन भाग के गया और mosque के पास से maulana साहब को बुला लाया I was the maulana dissolved into tears the previous week while he said goodbye to my grandmother and my mother अब maulana साहब जो हैं वो भी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो इन लोगों के दिल के बहुत करीब हैं क्योंकि एक जगह गहने वाले लोगों में एक emotional connection हो जाता है तो जो maulana साहब है वो एक ऐसे व्यक्ति हैं जो क्या करते हैं पिछले ही कुछ हफतों की बात है पिछले ही हफते की बात है कि maulana साहब की आँखों में एक दो आशू आ गए थे जब इन्होंने अपनी narrator की मा और दादी को goodbye कहा था जब वो लोग घर छोड़के जा रही थी यहां से shift हो रही थी तो इनको बहुत तकलीफ हो रही थी और इनकी आँखों में आशू आ गए थे यानि कि यहां पर हमें यह बताने की कोशिश की जा रही है कि मौलाना साहब इस family से कितना ज़्यादा जुड़े हुए है कितना ज़्यादा connected है बोट मैं ग्रान्मदर और मदर अध कम तो दे हाउस इंटो नेवर अफ दे मॉस्क नेवर होड़ोड अफ दे मॉस्क एस ब्राइड़्स क्यों मौलाना साहब को इतना दुख हो रहा था जब वो लोग जा रही थी तो क्योंकि दादी और माँ दोनों ही यहाँ पर नई दुलहन की तरह आई थी जब starting में जब नई दुलहन आती है विदा होके तो वो दोनों इसी घर में आई थी जहाँ पर यह narrator आज रहती है ठीक है और आज वो अपने ससुराल छोड़के अपना घर छोड़के एक दूसर तरफ जाके अपना घर बनाने वाली है तो यह बात बहुत दुखत थी और मौलाना साहब को यह गम बहुत दुखत लग रहा था इसलिए वो रोने लग गए थे पिछले हथे तब मौलाना डिड नॉट वीप अज यह सेद गुड़बाई तो मी लेकिन जो मौलाना ने इनको गुड़बाई कहा narrator को, writer को तब वो ने रोना नहीं आया बट ही रेस्टेड अगार्लें हान, sorry, गार्ण hand on my son's head और उनने क्या किया अपना जो बूढ़ा सा twisted हाथ है वो twisted बूढ़ा हाथ जो है बच्चे के सर पे रखा and he promised to look after our parents और उनने कहा कि मैं जो हूँ तुमारे parents का ध्यान रखूंगा I saw the grief in the old grey rimmed eyes जो lady है, जो narrator है वो कहती है कि मैं जो दुख है उन मौलाना के आँखों में जो दुख है वो मैं देख सकती थी I turn my attention away from them sliding my grace across the narrow lane to look at the many struttering with white pigeons their tails spread out like fans unaware of what was happening around them तो उनने का चलो ठीक है ये रख लो आप और उसके बाद उनने मौलाना के आँखों में दुख देखा, लेकिन फिर उसने अपने मन को हटाया और इधर उदर नजर फेराई इधर उदर नजर दड़ाई तो उसने देखा बहुत सारे चीजें, जैसे वाँपर white pigeons थे, जिनकी tails जो थी fan के तरह लग रही थी, और वो इस तरीके से घूम फिर रहे थे, जैसे कि उन्हें कुछ अपने आस-पास की ख़बर ना हो, the peacock with a bedraggled long tail, weeping the mud baked floor of the compound, बहाँ पर peacock थे, जो अपनी बड़ी सी जो गीली-गीली untidy, जो उसकी पूँच होती है, tail होती है उसे जमीन पे sweep करते हुए, जहाड़ो लगाते हुए, चल रहा है और वहाँ पर राम से घूम फिर रहा है on the low branch emitting loud ugly cries और चिला रहा है, खराब सी अगली यानि के बेकार सी आवाज निकाल रहा है stupid things I thought I shook my head, और यह सब देखकर, जो narrator है उसके दिमाँ में क्या थोट आता है क्या बकवास है यह सब stupid things और उसके बाद वो अपना सर हिला देती है I have promised my son I said gently the parrots will be given an orchard a garden with a lot of fruits they are wild birds and will fly away from you someone will cast them and put them in the cage and sell them तो lady को क्या लगता है कि नहीं, यह जगह ठीक नहीं है parrots को छोडने के लिए तो वो क्या कहती है मौलाना से कि मैंने अपने बेटे को वादा किया है कि मैं इन parrots को जो है garden में छोड़ कर आऊंगी जहां पर fruits के पेड होंगे यह wild birds हैं यह उड़ जाएंगी और को इनको फिर से पकड़के cage में डाल देगा और फिर उने बेचेगा मौलाना से कह रही है यह सारी बाते यह मौलाना को thank you करती है to look after my father who as a head of the community has decided to stay on and to see the affairs of the people left behind और यह क्या करती है मौलाना को thank you कहती है कि वो जो है ध्यान रखने को तयार है इनके पापा का जो लेडी है इसके पापा का ध्यान रखने को तयार है जो उनने डिसाइड किया था कि वो यह छोड कर नहीं जाएंगे जगा यही रहेंगे तिसे पार्टिशन के बाद कुछ लोग इंडिया जा रहे थे लगि इनके पापा ने डिसाइड किया था और चार जाने की बाद सोचती है ठीक है हाँ दीन मौमद had more or less taken to his bed after leaving my grandmother and mother at the station तो अब जो है यह लोग late afternoon था जब यह और चार जाने के बारे में सोच रहे हैं और यह जो हमारी narrator है हमें बता रही है कि जो दीन मौमद जिनों ने मना कर दिया था ले जाने से उसके बरे में बता रही है कि वो लगबग शयद वो bed rest पे है कि क्या है I don't know लेकिन जब से वो narrator की grandmother and mother को station छोड़ कर आया है and could not bring himself to the sit in the coachman's seat तब से वो इस गाड़ी को चलाने के लिए coachman's seat पे नहीं बैठा है much less see where he was going क्योंकि वो जो है देख नहीं पाता है कि वो कहां जा रहा है the tears kept coming into his eyes and impairing his efficiency क्यों वो उसने गाड़ी चलाना छोड़ दिया उसने इनकी गोड़ा गाड़ी चलाता था लेकिन पिछले अपते जब उनकी दादी और नानी को दादी और मा को छोड़ कर आया station उसके बाद से वो इस गाड़ी पे नहीं बैठा है और वो गाड़ी को नहीं चलाना चाता क्यों नहीं चलाना चाता क्योंकि वो सही से देख नहीं पाता है क्यों नहीं देख पाता कि जब भी वो गाड़े बैठता इसके आँखों में आंसु भराते हैं तकलीफ के और दर्द के वकारण उसके आँखे जो है भर जाती है और इससे रास्ता नजर नहीं आता है ना तो इसके इफिशेंसी कम हो जाती है और वो धंक से गाड़ी नहीं चला पाता तो इन्होंने लेडी ने सोचा कि चलो खान साब को लेचलें खान साब जो है इनकी सेकेंड कोच मैन है जब दीन-े-मुहमद नहीं जाता तो खान साब को यो लोग अक्सर अप्रोच करते थे ठीक है ये तॉल और फियर्शली लॉयल ये लंबा और बहुत लॉयल विक्ती है प तो इसका जो बीटा है नरीटर का वो क्या करता है इस पठान के पास इसकी गोधी में बैठ जाता है जब तक वो पठान गाड़ी चला रहा है बच्चा गोधी में बैठा हुआ है और खुब जोड-जोड से बाते करके हस रहा है गर्गलिंग लाफ्टर यानिकि जोड-जो और narrator क्या कर रही है पीछे बैटकर खिर्की से बाहर देख रही है और हर एक जगा को देख रही है हर एक landmark हर एक particular place को जिसको वो देखा करती थी हमेशा और अपनी आखों में उस पूरी scene को भर ले रही है क्यों वो उतनी ध्यान से देख रही है क्योंकि उन्हें अब इस बात की फिकर हो रही है कि इसके बाद वो दुबारा इसको नहीं देख पाएंगी कभी भी क्योंकि वो इस जगा को छोड़ कर जाने वाली है और ये बातें एक्सेप्ट करने में बहुत टफ लगती है एक्साइल का मतलब क्या होता है कि आप जो है किसी और देश में आपको जाकर रहना पड़ रहा है किसी पॉलिटिकल कारण से अपनी मरजी से आप नहीं जा रहे हो तो उन्हें निकाल जिसे लगता है देश निकाला किया जा रहा है और दूसरे देश में भेजा जा रहा है जबरदसी रहने के लिए तो इक यही चीज है जो जात लोगों के जिंदगी में तकलीव का कारण बनी शायद आपको पता होगा तो हमारे सुरेश उबरोय हैं विवेक उबरोय को जानते होंगे आप उनके पापा सुरेश उबरोय वो बताते हैं कि जो उनका परिवार था वो पहले पाकिस्तान की तरफ रहता था वो पाकिस्तान के बहुत अमीर लोग हुआ करते थे finally वो क्या करते हैं वो छोड़ कर अपना जब partition होता तो बहाग के इंडिया आते हैं तो उनका घर, परिवार, उनका सारा building सब भही रह जाता है और इंडिया आके वो बहुत गरीब हो जाते हैं तो इस तरीके के बहुत सरे दुख थे उस time उस scenario में ठीक है ancient time told to children by grandmother on the cozy winters evening beside the fire side तो यह जो एक ऐसी चीज है, एक ऐसे feeling है जिसके बारे में अकसर पुराने जबाने की कहानियों में, stories में, दादियां अपने बच्चों को, grand child को यह सारी चीज़ें बताया करती होंगी ठीक है, मतलब कि stories में जैसा होता था, उस तरीके की चीज़ें लोग के साथ real में हो रही है the gate of the orchard was open when we reached तो जब ही लोग पहुँचे तो orchard का gate खुला हुआ था there was no one about, महां कोई भी नहीं था we, my son, khan saab and I, call out the gardener's name तो इन तीनों ने मिलकर gardener के नाम को बुलाया gardener का नाम कहता है रमाई रमाई, we cried, अरे रमाई, where have you gone? we were answered by a heavy silence तो क्या था, ये लोग रमाई को बुला रहे थे और रमाई पता नहीं कहां चला गया था, उसकी आवाज नहीं आ रहे थी और इनको कोई जवाब नहीं मिल रहा था बलकि इनके आवाज ही गोंज रही होगी उल्टा the late sun slanted across the lawns and partly lit some of the trees as in the painting तो scenery describe कर रही है आपर, narrator कह रही है कि slanting sun की जो rays है वो पढ़ रही है और जो trees है उनके उपर इस तरीके से रोशनी पढ़ रही है for a long minute I stared around me trying not to mind the oppression of the silence एक पल के लिए for a minute जो यह जो लेडी है वो इधर देखती है और वो देखती है कि किसी भी तरह से मुझे जो है इस पर ध्यान नहीं देना है कि यहाँ पर कितना जादा cruel और कितना जंगल जसम होल है इस पर ध्यान नहीं देना है और यहाँ पर इतनी शांती है इस बार पर ध्यान नहीं देना है fighting the madness that was beginning to overwhelm me I dropped to my knees and placed the palm of my hand on the green grass it was not easy तो यहाँ पर क्या होता है वो जो है बहुत जादा इस चीज के उपर यह feeling overwhelm हो रही है इनके बहुत जादा इनके उपर overpower कर रही है इन्हें थोड़ा सा डर भी लग रहा है लेकिन वो जो है क्या करती है अपने आपको घुटने पर बैट जाती है अपने बच्चे का हाथ जो है green grass पर रखती replaced the palms of my hands अपने हाथ को नीचे की घास पर रखती है it was not easy merely looking at the sheer beauty of the place made me born to read और यह जो था यह चीज उनके लिए बहुत difficult है क्योंकि इस जगा की जो beauty है यह उनको रोने पर मजबूर कर रही है चीक है तो क्या होता है बच्चा जो होता है वो भी खड़ा होता है वो अपनी मा के पास आता है और कहता है मा के पास आके अपने मोटे-मोटे जो plump plump यानी के एकदम अच्छे मोटे गुदगुदे हाँ जो है अपनी मा के गालों पे रखता है उसके मा के आखों में आसू है उसके गालगीले हो चुके है तो अपनी मा के गालों पे रखता है और कहता है कि मा तुमने तो कहा था कि जब parrots को हम आजात करेंगे तो वो खुशी से कूद उठेंगे खुशी से जर्म करने लगेंगे जब उन्हें fruit tree मिलेगा Yes, son, I replied and I got up to put the cage in the center of the lawn तो उन्हेंने कहा कि हाँ, हाँ, मैंने कहा था, बेटे, मैंने कहा था ये खुश होंगे, देखना, बहुत खुश होंगे अभी ठीक है, तो क्या होता है कहती है, कहती है, हाँ, मैंने कहा था, चलो, चलो, चलो जली सम पेरिट्स को वहां रख के आते हैं तो वो क्या करती है, जाती है, और जाकर बहुत carefully I open the tiny door, afraid I might get nicked वो क्या करती है, चोटे से दर्वाजे को खोलती है, पर डर भी उसको लग रहा कि ये पेरिट्स मुझे काट ना ले, but the birds sitting firmly on their perch stared at me, पर जो birds अपने perch पेर्च पे बैठे हुए, पर्च मैंने बताया था आपको क्या होता है, अपने पर्च पे बैठे हुए वो जो है, इस narrator को ध्यान से देख रहे हैं, cautiously blinking their white eyelids like wise old men और बहुत ध्यान से, वो अपनी आखों के पल के जपका रहे हैं जैसे कि एक समझदार बुढ़ा व्यक्ति करता है I brought my son to the edge of the lawn from where we could see we could watch the parrots fly out और ये लो क्या करते हैं, cage को दूर रखके एक कोने पे जाके खड़े जाते हैं एक किनारे पे जाके खड़े जाते हैं जिससे कि वो वहां से देख सकें कि parrots किस तरीके से उड़ेंगे we waited patiently for the long time कि बहुत देर तक इंतिजार करते रहते हैं the birds would not trust themselves to step out लेकिन क्या देखते हैं कि birds बाहर ही नहीं निकल रहे हैं वो अपने उपर भरोसा ही नहीं कर पा रहे हैं कि वो बाहर जा सकते हैं they sat inside feeling safe within the familiarity of the birds वो जो है उन जो क्या सकते पिंजरे की से इतनी जादा वाकिफ हो चुके हैं अब कि उन्हें वो पिंजरा safe लग रहा है जबकि birds की फित्रत उड़ना होती है लेकिन ये उड़ना भूल चुके हैं इनके अंदर कहीं न कहीं एक डर बैट गया है like us, they two waited in silence जैसे ये लोग शांती से इंतिजार कर रहे हैं वैसे parrots भी शांती से इंतिजार कर रहे हैं और बाहर नहीं निकल रहे हैं उसने अपने आपको नौक कर लिया या नहीं अपने आपको ठोकर लगा ली एक पिंजरे की ही एक कह सकते हैं बार से यानि कि पिंजरे में सारुतर से लोहे का लगा रहेता ना उसी से टकरा गया है क्यों टकरा गया है क्यों क्यों टकरा गया है I wondered if like me she was pregnant and in desperate need to build a nest तो यह लेडी सोच रही है कि शायद वो पेरेट जो है प्रेगनेंट हो इसको भी बेबी होने वाला हो और इसको जो है एक nest की जरुत हो I had broken my heart to watch her frenzy It had broken my heart to watch kept her frenzy तो यहाँ पर उनका दिल टूट रहा है उन्हें परिशानी हो रही है कि पता नहीं क्या प्रॉबलम से पैरेट स बाहर क्यों नहीं निकल रहे और यह सब देखकर हो बड़ी थ्यान से जो इस सारी चीज़े देख रही है frenzy का मतलब होता है कि उनके wild behavior को check कर रहे है तो यहाँ पर वो और भी चीज़े सोचने लग गई है लेडी सोच रही है कि अगर यह पैरेट प्रेगनेंट होगी और इसको बेबी होने वाला होगा तो एक बेबी जो है अलड़ी इधी इसी बॉल इस पिंज़े के अंदर ही जनम ले लेगा और ऐसा ना हो कि कोई दिक्कत हो जाए ऐसा ना हो यह जो प्रेगनेंट पैरेट है इसको कोई बिमारी ये कोई परशानी हो जाए तो क्या करेंगी सब सोच रही है और बड़ी ध्यान से देख रही है ठीक है अब यहाँ पर हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर ने उपर आसमान की तरफ देखा और उपर चीज़े देखना शुरू कर दिया अब क्या देख रही है वो चारो तरफ बहुत सारे बर्स हैं अलग-अलग जगा पर चुपे हुए हैं अलग-अलग पेड़ पर बैठे हुए हैं और नरेटर जो है आखे फेर कर सारी चीजों को देखने की कोशिश कर रही है ठीक है जैसे ही नरेटर इदर देखती है तो वो क्या देखती है कि पेरेट दोनों पेरेट्स हिम्मद जुटा कर केज से बाहर निकलाए हैं लेकिन वो केज के आसपास ही है यह सोच कर कि जैसे ही कोई दिक्कत आएगी हम तुरन केज के अंदर भाग जाएंगे वो क्या करता है दूसरा वाला दो में से एक ब्रेव है बोल्ड है वो क्या करता है कूट कूट के आगे बढ़ता है आजादी को जीने के लिए है ना लेकिन वो जो है उसको थोड़ा सा डर भी है कहीं न कहीं उसे डर भी लग रहा है लेकिन वो फिर भी कोशिश कर रहा है तो उननने का चलो लो कोशिश तो कर रहा है यह देख कर दोना एक दूसरे को खुशी से देखते है ने बेटे की तरफ यह देखती है नरेटर तो यह जो नरेटर है वो कहती है कि इतनी जल्दी वो ओड़के चले गए मैंने पने बेटे को देखा और फटाक से वो ओड़ गए इतनी जल्दी वो ओड़के चले गए कि एकदम से भरोसा करना बड़ा मुश्किल हो रहा था कि कैसे बirt अभी एक हफते से हमारे दोस थे हमारे साथ थे और अगले ही पल दोट उट हो गए और वो जो हैं बाकी बड़ के साथ मिंगल दोगए यानि कि मिउक्स हो गए बाकी लोगों के साथ मिक्सी हो गए बाकी बाकी बड़ के साथ with the leaves and other members of the tribe पेडों के बीच पे छुप गए कि बाकी कहां चले गए there was no farewell, no parting तो उन्होंने न कोई farewell किया न उन्होंने कोई goodbye किया और यह चुप चाप अराम से चले गए feeling sad and now really scared of the silence and the shadows that thickened with each passing second I took my son by the hand and hurried away तो यहाँ पर क्या होता है इनको बुरा भी लग रहा है पेरेट्स को भीजने का लेकिन और रात का टाइम में hall भी ऐसा है, बहुत शान्ती है shadows बहुत परचाईयां पढ़ रही है पेडों की और बहुत डरावना महौल है यह क्या करती है जल्दी से अपने बच्चे का हाथ पकड़ती है और हर एक पल, अगला पल और अंधेरा हो रहा है तो इनको डर भी लग रहा है तो इनको बच्चे का हाथ पकड़ती है और जल्दी-जल्दी जो है, empty cage को एक आखरी glance देती है आखरी look मारती है आखरी पर देखती है half away across the second lawn I gave into my fear picked up the child began to run towards the waiting horse carriage और इनको इतना डर लग रहा है कि जल्दी से आखरी नजर मारने के बच्चे को गोधी मिठाती है और भागते हुए दोरते हुए horse carriage के तरफ पहुँच जाती है suddenly I was glad to be out of the place for now the orchard was no longer a thing of beauty और वो बहुत खुश है कि finally वो उस orchard से बाहर निकल गई है क्योंकि जो orchard है वो अब कोई भी खूबसूरत जगह नहीं लग रहा है it became eerie and frightening eerie का मतलब ही होता है strange और डरावना तो यह बहुत डरावना लग रहा है वो orchard अब the fruit trees did not house green parrots with laughing red beaks and twinkling black eyes the horse's hooves thundered on the gravels तो यहाँ पर क्या होता है वो कहते हैं कि अब यहाँ पर जो जगह है यहाँ पर हमें जो है तुरत यहाँ से चले जाना जाएगी fruit trees जो है यह अब parrots का घर नहीं लग रहे जबकि यह जो है हमें बहुत डरा रहे हैं यहाँ का सिनारियो महल बहुत दरावना हो चुका है तो इस तरीके से यह लोग जो है भाग कर रिटर्न होते हैं वहाँ से कोपी गौब अपना experience बता रहे हैं कि इस तरीके से जब आजादी मिलती है तो इंसान बहार निकलने में डरता है और जब आजादी नहीं होते तो उसी आजादी का अंतिजार करता है I hope आप चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे वी अस्टिस्ट्यू का पूर इस चानल पर अगर आप पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजे जिससे आने मेले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके मुझे बताइए और कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं थैंक यू सो मच और ब्लेस यो